हेलो एंड welcome, स्वागत है आप सभी का Unacademy के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Gaurav Sharma और आज हम लोग बात करने वाले हैं एक छोटे से मुद्दे पर जिसको लेकर आप सब लोग बहुत परेशान रहते हैं। परेशानी क्या है? जॉब। जिनके पास जॉब नहीं है वो जॉब लेने को परेशान है, और जिनके पास जॉब है वो इस चीज़ से परेशान रहते हैं कि जॉब छोड़कर तैयारी करें या जॉब के साथ तैयारी करें। तो हम लोग यहाँ पर उन बातों को समझेंगे कि जॉब छोड़ने से आपको क्या फ़ायदे हो सकते हैं, क्या नुकसान हो सकते हैं और विथ जॉब आपको क्या प्रॉफिट यहाँ पर है। पहले आप मेरी सामान्य राय को समझें। अगर आप वर्किंग हैं तो वर्किंग होने के बाद आप जॉब छोड़ने का सपना तो अपने मन में ना लाएं, या जॉब छोड़ने का जो विचार है वो तो अपने मन में लेकर ना आएं। कारण क्या है, आज के समय में सबसे बड़ी परेशानी है जॉब, और उसके बाद उससे भी ज़्यादा परेशानी है फिनेंशियल। मतलब हम फिनेंशियल स्ट्रांग हैं तो हम लोग सब कुछ कर सकते हैं, we can manage anything, we can manage everything. अगर आपके पास जॉब नहीं है तो आज के टाइम पर अब घर वालों से, जिस एज में हम लोग हैं, मैं घर वालों से पैसा मांगना अच्छा नहीं लगता है। तो मेरी अगर आप लोग सलाह मानते हैं, आप अगर जॉब छोड़ने के बारे में सोच रहे हैं तो इस ख्याल को अपने मन से निकाल दीजिए। करना क्या चाहिए आपको, एक बढ़िया रूटीन सेट कीजिए और जॉब के साथ में पढ़ाई अच्छे तरीके से कीजिए। आप यूपीएससी सीएससी के जब रिजल्ट को देखते हैं तो उसमें 50% कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो ऑलरेडी किसी जॉब में हैं। कोई एमएनसी में जॉब कर रहा है, कोई यूपीएससी में ऑलरेडी सिलेक्टेड है, कोई किसी स्टेट सर्विस में सिलेक्ट है, कोई किसी एसएससी के थ्रू सिलेक्ट हुआ है। मतलब 50% बच्चे जो होते हैं वो पहले से किसी जॉब में होते हैं, तब जाके यूपीएससी क्वालिफाई कर पा रहे होते हैं। हम लोग एक जॉब में होने के बाद इसलिए परेशान होते हैं जॉब से क्योंकि हम उसको बर्डन के तौर पर ले लेते हैं। देखिए, जॉब आपके लिए बर्डन नहीं है, फिर आपसे बोल रहा हूँ, जॉब आपके लिए बर्डन नहीं है। जब लगातार हम उस काम को करते हैं तो हम उससे क्या हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। आपको परेशान नहीं होना है। कुछ सिंपल टिप्स मैं आपको दे देता हूँ कि आप जॉब के साथ तैयारी को कैसे मैनेज करें। देखिए, जॉब के फ़ायदे क्या हैं, पहले आप इसको सोचिए, क्या फ़ायदे हैं जॉब के आपके पास। बेटा, जॉब के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। सबसे बढ़िया, आपसे कोई एक सवाल नहीं पूछता है कि भाई आज क्या कर रहे हो। मतलब जैसे ही आपकी ग्रेजुएशन हो जाती है, आपके घर वाले, दोस्त, रिश्तेदार एक ही सवाल करते हैं, भाई अब क्या कर रहा है, आगे क्या प्लान है। आप कोई भी जॉब करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, और आप पीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको किसी को ये नहीं बताना कि मैं आगे क्या करने वाला हूँ। मतलब सोसाइटी के फालतू को जो सवाल है उन सवालों से आपको छुटकारा मिल जाता है। अगर सोसाइटी के फालतू के सवालों से आपको छुटकारा मिल जाता है, मतलब आपकी फालतू की टेंशन खत्म हुई कि भाई क्या कर रहा है या आगे जाके क्या करेगा।
अगर आप कोई भी जॉब कर रहे होते हैं तो घर वाले आपको ताना नहीं मारते, फ्री बैठा हुआ है, कुछ करता नहीं है, बस ऐसे ही डला रहता है, कुछ कर लो, कोई काम देख लो, कोई काम देख लो। इससे अब लोग क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और हमारी तैयारी उतने अच्छे स्तर की नहीं हो पाती है जितने अच्छे स्तर की हम लोग सोचते हैं कि जॉब छोड़ने के बाद कर देंगे। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप ऐसा कर सकते हैं, एक वीक के लिए ऑफिस से ऑफ लीजिए, घर वालों से, दोस्तों से और रिश्तेदारों से बोल दीजिए मैंने जॉब छोड़ दी है। आप ऐसे ही रिएक्ट करना स्टार्ट किए, आपने जॉब छोड़ा है और उसी तरीके से आप पढ़ाई करके सोचिए आपके पास अब कुछ नहीं है करने के लिए, आपको क्या करना है, सिर्फ पढ़ना है। जो भी आपका भूत है जॉब छोड़ने का, आपके सर से क्या होगा, निकल जाएगा। तो जॉब का देखो बेटा पहला फायदा क्या है, आपको जो फालतू के सवाल होते हैं रिश्तेदारों के, इनके हमें जवाब नहीं देना है। दूसरा फायदा क्या है, देखिए अगर मैं प्रेजेंट टाइम की आपसे यहाँ पर बातचीत करता हूँ तो प्रेजेंट टाइम में हमारी जो लाइफ है ये पैसे के आसपास चलने लगी है। हमें नेटफ्लिक्स के लिए, जियो के रिचार्ज के लिए, ट्रेंडी कपड़ों के लिए, लुक मेंटेन करने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए होता है और जो पैसा हम अपनी फैमिली से नहीं मांग सकते। चलिए ये तो साइड कर देते हैं। आपको कोचिंग ज्वाइन करना है तो कोचिंग ज्वाइन करने के लिए फ़ीस चाहिए, आपको बुक्स लेनी है तो बुक्स के लिए भी फ़ीस चाहिए, आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है तो टेस्ट सीरीज के लिए फ़ीस चाहिए। अगर आप कोई जॉब करते हैं पाँच से छः घंटे की या आठ घंटे की, तो आपको इतने सारे पैसे मांगने नहीं पड़ते फैमिली से, आसानी से इन सर्विसेज को आप लोग क्या करा सकते हैं, अवेल करा सकते हैं। इसके अलावा और एक और क्या टेंशन है, हमारे पास ये टेंशन नहीं रहती कि भैया अगर सिलेक्शन नहीं होगा, मतलब अगर हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो फिर हमारा क्या होगा, इसको लेकर हमारे मन में कोई परेशानी नहीं होती। मतलब अगर आपके पास जॉब है तो आप फालतू में परेशान होना बंद कर दीजिए, बढ़िया तरीके से तैयारी कीजिए। जॉब को आप लोग पॉजिटिव कैसे ले सकते हैं इसके बारे में थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं। देखिए जॉब को आप लोग सिर्फ एक सोर्स ऑफ मनी समझिए। ऑफिस जाते हैं, बहुत सारी परेशानियां रहती हैं, काम आता है, बर्डन रहता है, बॉस कुछ बोलता है, घर वालों की एक्सपेक्टेशन रहती हैं, लेकिन आप थोड़े से समय तक इन सारी चीज़ों को सोचना साइड कर दीजिए, एक रॉयल लाइफ के सपने देखना बंद कर दीजिए। जॉब को सिर्फ इतना सा समझिए कि हमको घर वालों से पैसा नहीं मांगना पड़ता, हम घर के जो काम करते जिसके बदले हम लोग घर में रहते, आसानी से सर्वाइव करते, उतने समय के लिए हम लोग क्या करते हैं, जॉब करने के लिए जाते हैं। और जॉब से हमको क्या मिलता है, एक छोटा सा पैसा मिलता है जिससे हमारी आवश्यकताएं पूरी होती हैं। हमें आवश्यकताओं को पूरा करना है, ज़रूरतों को पूरी करने की हमें यहाँ पर ज़रूरत नहीं है कि भैया जो आवश्यक है वही हम लोग क्या कर रहे हैं अभी यहाँ पर कर रहे हैं। तो जॉब तो हमें बिल्कुल छोड़ना नहीं है। आप जिस वर्क प्लेस पर, जिस पोस्ट पर, जिस भी जगह हैं, कोशिश कीजिए कि वहाँ आप अपनी उन स्किल्स को ही बताएं जिन स्किल्स पे आप काम करना चाहते हैं। ज़्यादा स्किल्स नहीं बतानी है। जिस पोस्ट के लिए आपको रिक्रूट किया गया है आप उसी पे काम करें। ज़्यादा दोस्ती, रिश्तेदारी, यारी पालने की ज़रूरत नहीं है। बढ़िया तरीके से अपना काम कीजिए। अगर आपके पास कोई जॉब है तो आप अपने आप को लकी मानिए और आपके जो सपने हैं उन सपनों को पूरा करते रहिए। अब एक बहुत बड़ा सवाल आता है कि सर हम जॉब के साथ तैयारी कैसे करें? तो जॉब के साथ तैयारी आप लोगों को कैसे करना है, इसके लिए मैं आपको एक प्रॉपर पूरी फुल वीडियो लेकर आऊँगा जहाँ पे हम लोग समझेंगे कि जॉब के साथ हम तैयारी कैसे कर सकते हैं। अभी ये लेक्चर लेने का मेरा उद्देश्य सिर्फ इतना ही था कि बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, परेशान होते हैं, सर जॉब छोड़ दें, जॉब छोड़ दें, जॉब छोड़ दें। देखो, जॉब छोड़ने के बाद कुछ नहीं होगा। आप कभी 18 से 20 घंटे नहीं पढ़ेंगे और ना ही कोई 18 से 20 घंटे पढ़ता। आपके सामने ये सारी समस्याएं फिर से आ जाएंगी। रिश्तेदार परेशान करेंगे, घर वालों से पैसा मांगना पड़ेगा, कोचिंग करने के लिए पैसा नहीं होगा। अभी आपके पास क्या है, पैसे हैं तो आप कोचिंग कर सकते हैं, लेकिन कोचिंग नहीं जा पाते हैं तो आपको लगता है जॉब छोड़ दें। जब पैसा ही नहीं होगा तो कहाँ से कोचिंग कर पाएंगे, घर वालों से तो मांगेंगे नहीं, फिर लगेगा जॉब क्यों छोड़ दी। अभी आपकी पढ़ाई हो सकती है जॉब के साथ, एक प्रॉपर strategy के साथ। जितने समय तक आपकी जॉब है उतने समय तक ऑफिस में रहिए, उसके बाद ज़्यादा पार्टी करने जाना, घूमने जाना, ये सब बंद कर दीजिए और आपका जो सफ़र है उसको आप पढ़ाई को देना स्टार्ट कर दीजिए। और आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी तैयारी इतनी अच्छी हो जाएगी कि आप अपनी जॉब को चेंज कर देंगे और जो आपका सपना है आप उसको क्या कर लेंगे, पूरा कर लेंगे। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। strategy आपके लिए बहुत बड़ी परेशानी होती है, <clears throat> उसकी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। आप इस वीडियो में वो सारे कमेंट कर दीजिए जो आपको परेशान करते हैं जॉब के साथ रहकर, तो मैं आसानी से इस पर एक लेक्चर बना पाऊंगा। तो धन्यवाद, thank you very much for discussion, और कोशिश कीजिए आपकी परेशानियों को बताने की।